दमश्कार इस्टी नियूस देखे आप और मैं हूँ आपके साथ गौरी राज़ देश की राष्टमती ड्रापती मुबूर राजधानी राची पहुची है तस्वीर इस वक्त मैं आपको हर्मू रोट की दिखा रही हूँ आप देखेंगे यहाँ पर थोड़े ही देर में ड जार्खंच के गवर्नर मौजू थे मुख्यमंत्री हेमन सोरीन मौजू थे और तस्वीर इस वक्त आप देखें यहाँ पर यह काफिला जो है यह आने का सिलसिला सुलू हो चुका है आप तस्वीरे यहाँ पर देख पा रहे होंगे यह देखें यहाँ पर थोड़ी देर मे का काफिला हर्मु चौक को यह क्रॉस करता हुआ दो दीवसे दौरे पर देश की राश्वत्री द्रौपती मुमु जार्खंच पहुची है आपको बता दो कि केंद्रिय ला संस्था कि सताबदी समारों में शामिल होने के लिए द्रौपती मुमु राची आई है 20 सब्तमब आपको हर्मु रोज की दिखा रही हूँ जहां पर ये बीजेपी आफिस है और बीजेपी कार्याले के पास में मौजूद हूँ दस्वीरे इस वक्त दिखा रही हूँ आप देखें द्रौपती मुमु का काफिला इस तरीके से देख पा रहे होंगे दो दिवसे दौरे पर जहारकंज पहुची हूई है देश की राष्टपती द्रौपती मुमु और कल 20 सप्लंबर को वो नामकुम में केंद्रियला संस्था सतावदी समारों में शामिल होने के लिए पहुची हूई है और ऐसे मैं ये देखें ये द्रौपती मुमु का काफिला जाता हुआ तस्व आम वहान यहां नहीं चल रहे हैं जो कि तस्वीरे आपको दिखा रहे हूँ आप काफिला देख पा रहे होंगे द्रौपती मुमु का दो दिवस जहारकंज दौरे पर द्रौपती मुमु आई हुई है देश की राष्टपती और आज रात वो राजभवन में विश्राम कर आज रात वो राजभवन में विश्राम करेंगी और कल सुबा साड़े आठ बजे वो नामकुम के लिए निकलेंगी जो कि तस्वीरे इस वक्त आपको दिखा रहे हैं नामकुम ने एक केंद्रे ला संस्था सताबदी समारों में शामिल होने के लिए द्रौपती मुमु जो ही हुई है और ऐसे में आज रात वो राजभवन में विश्राम करेंगी और पोर्ट पर जब उनका विश्रे श्रीमान लैंड करता है उसके बाद उन्हें गार्ड ऑफ ओनर दिया जाता है और उस वक्त जारखंच के गवर्नर मौजूद होते हैं साथी मुख्यमंत्री हेमन सुरेन मौजूद होते हैं केंद्री मंत्री सिवराज सिंग चहान सहीत बीजेपी के राश्ट्रेस्तर और राज्यस्तर के जो बड़े नेता है वो भी एयरपोर्ट पर द्रौपती मुमू के स्वागत में वहाँ पर मौजूद होते हैं तो आपको हमने यह तस्वीर दिखा जो बिर्सा चौक होते हुए और गोड़ा पहुचता है और इसी हर्मू रोड को क्रॉस करते हुए वो रातु रोड पहुचेंगी जिसके बाद राजभवन जाएंगी और रात वो राजभवन में ही विश्राम करेंगी और कलसुभा वो नामपुम निकलेंगी जहां पर व में बतौर मुखी आती थी शामिल होगी फिलाल इस ख़बर में तहीं मुझे दीज़े जाज़त नमस्कार